इस video me dosto excel के ना 10 basic most useful formulas आपको सीखने को मिलेंगे। excel sheet में ना किसी भी तरह का कोई भी छोटा मोटा डाटा हम maintain kartey hain तो बेसिक फॉर्मूलेज लगाने की जरूरत तो हमें हर जगह पड़ती है। अगर आप excel beginners हो तो आपको excel के बेसिक formulas की अच्छे से जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है। इस video में बेसिक फॉर्मूलेज मैंने best examples के साथ explain किए हैं और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी आपको सीखने को मिलेंगी। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin. सबसे पहले तो आपको दोस्तों excel में ना फॉर्मूला एंड फंक्शन में डिफरेंस पता होना चाहिए। फॉर्मूला एंड फंक्शन दोनों अलग-अलग चीजें हैं excel में। चलिए मैं पहले आपको बताता हूं कि फॉर्मूला क्या होता है, उसके बाद हम देखेंगे फंक्शन क्या होते हैं। फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला बेसिकली एक्सप्रेशन होता है। अब एक्सप्रेशन क्या होता है आप समझिए। यहाँ पे मेरे पास मार्क्स लिखे हुए हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ। मुझे यहाँ पे टोटल करना है। excel में ना आपको कोई भी फॉर्मूला या फंक्शन लगाना हो तो सबसे पहले इक्वल का साइन लगाते हैं। इक्वल का साइन लगा दिया। अभी मैं यहाँ पे फॉर्मूला लगा रहा हूँ, फंक्शन नहीं लगा रहा, फॉर्मूला। तो मैंने इक्वल का साइन लगा दिया, मुझे इन तीनों नंबर्स का जो है टोटल करना है। तो मैंने इस सेल पे कर दिया क्लिक, प्लस का साइन लगा दिया, फिर मैंने सेकेंड केमिस्ट्री के मार्क्स को कर दिया सिलेक्ट, फिर मैंने प्लस का साइन लगाया और फिर मैंने मैथ के मार्क्स जो है कर लिए सिलेक्ट। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एंटर प्रेस करूँगा तो टोटल आ गया। ठीक है, ये है फॉर्मूला, ये एक्सप्रेशन होता है। ठीक है, जहाँ पे हम ऑपरेटर्स यूज करते हैं डायरेक्ट। ठीक है, जैसे A plus B plus C, जैसे नॉर्मली हम कैलकुलेशन करते हैं पेपर पे, इस तरह से ये है फॉर्मूला। ठीक है, अब यहाँ पे मान लीजिए अभी मैंने क्या किया, आ, अगर मान लीजिए मैं क्या करता हूँ, इक्वल करके इस वैल्यू को मल्टीप्लाई करता हूँ इससे, तो मल्टीप्लाई के लिए यहाँ पे क्या लगेगा, स्टार का साइन हम लगाते हैं। ठीक है, मैंने इस पे क्लिक कर दिया, एंटर प्रेस करूंगा तो ये मल्टीप्लाई होके यहाँ पे रिजल्ट आ गया। ये भी फॉर्मूला है। फंक्शन क्या होता है, जब इक्वल के बाद कोई हम नेम लिखते हैं ना, जैसे sum, maximum, minimum, average, V lookup, H lookup, वो होते हैं फंक्शन। बट यहाँ पे हमने कोई भी नेम नहीं दिया है, डायरेक्ट हम एक्सप्रेशन लगा रहे हैं, तो ये होता है फॉर्मूला। समझ आ गया। अब यहाँ पे बेसिक फॉर्मूलाज क्या होते हैं, plus, minus, divide, multiplication. Plus के लिए तो सिंपल यहाँ पे प्लस प्लस का आप यहाँ पे साइन लगाओ और सेल सेलेक्ट करते चले जाओ, तो यहाँ पे इस तरह से आप प्लस कर सकते हो। ठीक है, मल्टीप्लाई के लिए हम स्टार यूज करेंगे। डिवाइड के लिए हम क्या करेंगे, मान लीजिए मुझे क्या करना है, यहाँ पे मेरे पास एक वैल्यू लिखी है सेल में 10 और यहाँ पे 2 लिखा हुआ है। यहाँ पे मैं 10 को 2 से डिवाइड करना चाहता हूं, तो मैंने यहाँ पे लिखा इक्वल 10, डिवाइड के लिए हम ये वाला स्लैश लगाते हैं, 2 कर दिया सिलेक्ट, एंटर प्रेस करूंगा तो रिजल्ट आ गया। ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है, माइनस करना है, तो माइनस के लिए भी यही होगा। मान लीजिए यहाँ पे क्या करना है आपको, इसमें से ये माइनस करना है, तो इक्वल का साइन लगाया, ये वैल्यू सिलेक्ट कर दी, इसमें से क्या माइनस करना है, ये माइनस करना है, एंटर प्रेस कर देंगे तो ये देखिए ये फॉर्मूलेज हैं, functions नहीं हैं। समझ आ गया ना फॉर्मूलेज क्या होते हैं। अब ये प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लिकेशन के basic formulas मैंने आपको बता दिए हैं, ये तो बहुत ही ज़्यादा बेसिक हैं। इसके बाद हम बात करते हैं functions की। अब यहाँ से detail में video शुरू हो गया है, आप थोड़ी सी पेशेंस के साथ ये video पूरा देख लीजिए। अगर आप excel beginners हो तो ये video आपके लिए बहुत काम का है, ठीक है। यहाँ पे अब हम फंक्शन यूज करेंगे। कई बार ऐसा होता है कि फॉर्मूले काफ़ी लंबे हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए तीन सब्जेक्ट के मार्क्स हैं, अगर यहाँ पे छः सात सब्जेक्ट के मार्क्स होंगे और मैं यहाँ पे फिर एक एक करके सेल सेलेक्ट करके फिर प्लस लगाऊंगा, फिर ये सेल, फिर प्लस, फिर ये सेल, तो काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाएगा। Functions क्या करते हैं, हमारे excel sheet में कैलकुलेशंस को बहुत आसान कर देते हैं। देखिए यहाँ पे मैं सम का फॉर्मूला लगाऊंगा, सॉरी फंक्शन लगाऊंगा, इक्वल, वैसे हम फॉर्मूला ही बोल देते हैं इनको भी, बट होते ही फंक्शन है, इक्वल सम। अब यहाँ पे मैंने एक नेम टाइप किया है सम, ये है फंक्शन, ब्रैकेट ओपन करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये इसके पैरामीटर्स हैं, number one comma number two dash dash dash. इसमें क्या होगा, आपको पहले ये नंबर देना होगा, कॉमा लगा के, फिर ये नंबर, कॉमा लगा के, फिर ये नंबर, तीन नंबर हमने यहाँ पे दे दिए हैं। ब्रैकेट बंद करके हम जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे टोटल आ गया, ठीक है। अब ये तो एक सिंपल है कि हमने इस तरह से कैलकुलेशन कर दी, बट कभी भी अगर हमारे पास एक सीधी रेंज है तो हम इस तरह से एक एक करके सेल फॉर्मूलेज में नहीं देंगे। हम क्या करेंगे, सम का फॉर्मूला लगाया, ब्रैकेट ओपन कर दी, एक ही बार में यहां से यहां तक ये रेंज सेलेक्ट कर देंगे, बी फोर से डी फोर, ठीक है। ब्रैकेट बंद कर देंगे और एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे सम आ गया, आ गया ना। अब ये जो टोटल है ये हमें नीचे भी चाहिए, तो हमें बार-बार फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसके कुछ तरीके हैं। पहला तरीका आप देखिए, यहाँ कोने पे लाना है कर्जर, और जब इस तरह से ये पतला प्लस का आइकन बन जाए ना, तो लेफ्ट क्लिक दबा के रखो और इसको नीचे खींच लो। तो यहाँ पे देखिए ये जो है फॉर्मूले सभी के लिए कॉपी हो गए हैं। ये जो फॉर्मूला था इसमें ये सेल थे, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए ये जो फॉर्मूला था इसमें ये सेल आ गई। हमने इस सेल पे से फॉर्मूला को नीचे खींचा तो इस सेल में, इस फॉर्मूला में जो रेंज हमने दी थी ये वाली, ये भी नीचे खिसक गई। समझ आ गया ना। यहाँ पे मैं देखिए डबल क्लिक करता हूं तो इसमें ये वाली रेंज है। तो फॉर्मूला जैसे आपने नीचे खींचा तो उसकी जो रेंज थी वो भी ऑटोमेटिक फॉर्मूले के अकॉर्डिंग नीचे खिसकती चली गई। आ गया समझ में। दूसरा तरीका क्या होगा, मैं इनको कर देता हूं डिलीट। अगर आप ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं करना चाहते तो आप ऐसे कर सकते हो, सिलेक्ट कर लीजिए और इसके बाद कीबोर्ड से प्रेस कर दीजिए कंट्रोल डी, कंट्रोल डी। इससे क्या होगा, फॉर्मूला नीचे कॉपी हो जाएगा।
अब मैं सम की एक शॉर्टकट की आपको बता देता हूँ। मान लीजिए अभी तो मैंने यहाँ पे लिखा था इक्वल सम, फिर उसके बाद रेंज सेलेक्ट की तो काफ़ी लंबा हो गया। सम एक शॉर्टकट तरीके से भी हम लगा सकते हैं। कैसे लगेगा देखिए, मैंने इनको कर दिया डिलीट, यहाँ पे मुझे वैल्यूज़ का सम करना है तो बस मैंने यहाँ पे क्लिक किया, कीबोर्ड से एक शॉर्टकट की हम प्रेस कर देंगे ऑल्ट प्लस। ऑल्ट प्लस जैसे ही मैं यहाँ पे प्रेस करूंगा तो फॉर्मूला ऑटोमेटिक लग गया। बस एंटर प्रेस कर दीजिए तो यहाँ पे काम हो गया। अब एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे अगर अब मुझे ये फॉर्मूला नीचे ड्रैग करना होगा, है ना, तो मैं एक और तरीका आपको बता देता हूँ फॉर्मूला नीचे ड्रैग करने का। आप एक ही बार में ये रेंज कर लो सिलेक्ट, कर ली रेंज सिलेक्ट, ठीक है। अब बस कीबोर्ड से जैसे ही मैं ऑल्ट प्लस प्रेस करूंगा तो यहाँ पे मैजिक हो जाएगा, ऑल्ट प्लस, ये देखिए हो गया ना काम। तो ऐसे हम यूज करते हैं सम फंक्शन का। यहाँ पे भी आप टोटल कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करके कीबोर्ड से प्रेस करता हूँ ऑल्ट प्लस तो excel ऑटोमेटिक समझ जाएगा कि रेंज ऊपर से करनी है सिलेक्ट, है ना। यहाँ पे देखिए रेंज कर ली सिलेक्ट, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे ये टोटल आ गया इन वैल्यूज का। अब सम फंक्शन में ना हम कई अलग-अलग रेंज भी दे सकते हैं एक साथ। कैसे देखिए, यहाँ पे मैंने सम का फंक्शन लगाया इक्वल सम ब्रैकेट ओपन, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे मान लीजिए पहली रेंज मैंने ये कर ली सिलेक्ट, कॉमा लगा दिया, मुझे इन नंबर्स का टोटल करना है, कॉमा लगा के इसके बाद मान लीजिए यहाँ से इनको भी जोड़ना है साथ में, कॉमा लगा के मान लीजिए इनको भी जोड़ना है। जितनी रेंज मैंने सिलेक्ट की है इस सब का टोटल मुझे बताइए। तो इस तरह से भी कॉमा लगा लगा के आप अलग-अलग रेंज भी एक साथ सम फॉर्मूला में दे सकते हैं। अब मैं एक चीज़ आपको बता दूं, इसकी ब्रैकेट बंद करने की ज़रूरत नहीं होती है, ऐसे ही एंटर प्रेस कर दीजिए, excel इसको अपने आप बंद कर लेगा, ठीक है। एंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पे देखिए काम हो गया है और यहाँ पे देखिए ब्रैकेट अपने आप बंद हो गई है। तो जो जो रेंज आपने सिलेक्ट की थी उन सब का, उन सब सेल्स का टोटल क्या होगा, इतना होगा, ठीक है। आगे समझ में, ये था सम फॉर्मूला दोस्तों, सम फंक्शन, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं मल्टीप्लाई के लिए। मैंने आपको बता दिया था क्या फॉर्मूला हम लगाते हैं। यहाँ पे देखिए आइटम के नेम है, यहाँ पे क्वांटिटी है और यहाँ पे प्राइस है। तो यहाँ पे मुझे अमाउंट निकालना है। अमाउंट कैसे निकलेगा, क्वांटिटी इंटू प्राइस। तो इसके लिए सिंपल सा फंडा है, फॉर्मूला यहाँ पे हम लगा देंगे, फंक्शन की जरूरत तो यहाँ पे कुछ खास है नहीं, है ना। इक्वल का sign this value multiply by this value, है ना। एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे देखिए, अ, अमाउंट निकल के आ गया। इसको पकड़ के नीचे खींच देंगे, सभी का आ गया। अब अगर हमें बहुत सारे सेल्स मल्टीप्लाई करने हो तो इसके लिए, इसके लिए सिंपल सा फंक्शन है इक्वल प्रोडक्ट। प्रोडक्ट टैब की प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे प्रोडक्ट का फॉर्मूला आ गया है। इसमें ये दोनों सेल मैंने कर दिए सिलेक्ट। अब ये क्या करेगा, इन दोनों सेल्स को मल्टीप्लाई करके दे देगा। ये देखिए अब प्रोडक्ट में हम बहुत सारे सेल्स भी दे सकते हैं, समझ आ गया। इसके बाद आप यहाँ पे देखिए, मैं एक दूसरी सीट पे आपको लेके चलता हूँ। यहाँ पे फटाफट मैं टोटल कर देता हूँ, तो मैंने कीबोर्ड से प्रेस कर दिया ऑल्ट प्लस, तो यहाँ पे आ गया टोटल, ठीक है। इसको पकड़ के मैंने नीचे खींच दिया तो ये सबका आ गया। अब अगला फंक्शन यहाँ पे है एवरेज का। एवरेज हमें निकालनी है तो सिंपल सा फंक्शन है इक्वल एवरेज, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप क्या करोगे, इसमें रेंज करनी होगी सिलेक्ट, यहाँ से लेके यहाँ तक, फिजिक्स से लेके मैथ तक मैंने रेंज कर दी सिलेक्ट। एंटर प्रेस करेंगे तो ये तीनों की एवरेज निकाल के हमें दे देगा। सिंपल सा फंडा है, जो भी वैल्यूज हैं उनको इस फॉर्मूला में हम कर देंगे सिलेक्ट, तो एवरेज निकाल के ये दे देगा। अब यहाँ पे देखिए डॉट के बाद, पॉइंट के बाद चार डेसिमल यहाँ पे आ रहे हैं, तो इनको कम या ज़्यादा कैसे करेंगे देखिए, आपने ये रेंज कर ली सिलेक्ट, होम टैब पे जाना है और यहाँ पे नंबर ब्लॉक के अंदर, नंबर ग्रुप के अंदर यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं, ये रे इंक्रीज डेसिमल, डिक्रीज डेसिमल, ठीक है। यहाँ से डिक्रीज कर दीजिए, ये देखिए यहाँ से हमने हटा दिए दो, बिल्कुल हटाना है तो इस तरह से आप हटा सकते हो, तो यहाँ से मैंने दो रख लिए। एवरेज का फॉर्मूला समझ में आ गया। इसके बाद यहाँ पे दो फॉर्मूलेज आप और देखिए, मैक्स और यहाँ पे मिन, ठीक है। मुझे क्या करना है, यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स निकालने हैं फिजिक्स में कितने हैं, फिजिक्स में मैक्सिमम मार्क्स कितने आए हैं वो निकालने हैं। तो इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला है इक्वल मैक्स ब्रैकेट ओपन, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, रेंज कर देंगे सिलेक्ट, ठीक है। जैसे आपने सम के अंदर अलग-अलग रेंज दी थी ना, ये यहाँ से रेंज दे दी, यहाँ से दे दी, वहां से दे दी, ऐसे आप यहाँ पे भी दे सकते हो। फिलहाल मैंने यहाँ पे फिजिक्स की रेंज कर दी है सिलेक्ट, एंटर प्रेस करूंगा तो फिजिक्स के अंदर मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं वो निकल के आ गए हैं। अब मुझे यहाँ पे आगे केमिस्ट्री के भी चाहिए, मैथ के भी चाहिए, तो फॉर्मूला है, इसको पकड़ के आप इधर ड्रैग कर सकते हो। ये देखिए तीनों के आ गए हैं। अगर मैं इस सेल पे डबल क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पे रेंज कौन सी है, ये वाली रेंज है, ठीक है ना। आपको यहाँ पे टोटल में से भी मैक्सिमम निकालना है और एवरेज में से भी निकालना है, तो इसको आगे तक ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए, तो इस तरह से निकल गया है। आपको सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटे मार्क्स, सबसे कम मार्क्स निकालने हैं, तो इसके लिए क्या होगा, इक्वल मिनिमम एम आई एन, ठीक है। टैब की प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे देखिए फॉर्मूला आ रहा है और इसकी छोटी सी डेफिनेशन भी आ रही है, आप इसको पढ़ सकते हो। तो टैब की प्रेस करके यहाँ से फॉर्मूला आप ले सकते हो। ये आगे फॉर्मूला, इसमें मैंने ये रेंज कर दी सिलेक्ट, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए सबसे आ, कम मार्क्स जो थे वो निकल के आ गए हैं। इसको इधर ड्रैग कर दीजिए। फॉर्मूला आप कहीं भी ड्रैग कर सकते हो, इधर कर सकते हो, इधर कर सकते हो, वो डेटा पे डिपेंड करेगा। अभी हमारा जो डेटा है वो कुछ इस तरह से जा रहा है, तो हम यहाँ पे इसको इस तरह से ड्रैग कर देंगे। समझ आ गया। इसके बाद यहाँ पे आगे फॉर्मूलेज आप देखिए, Count, count A and count blank. Count formula क्या करता है, मेरे पास ये डेटा है, यहाँ पे डेट्स हैं और यहाँ पे टोटल सेल है। जिस दिन सेल हुई उस दिन की सेल यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है, ये लिखी हुई है नंबर में। अब मुझे ये काउंट करके बताओ कि टोटल सेल कितने दिन हुई, यहाँ पे डेट्स लिखी हुई हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, काउंट फॉर्मूला से ऐसे सेल काउंट कर लूंगा इस रेंज के अंदर जिनमें न्यूमेरिक वैल्यू लिखी हुई है, केवल न्यूमेरिक वैल्यू लिखी हुई है। तो यहाँ पे मैं लगाता हूं इक्वल काउंट। काउंट फॉर्मूला क्या करता है, इसमें हम एक रेंज दे देंगे, एक रेंज दे दी, इस रेंज के अंदर ना वो सेल काउंट करेगा जिनमें केवल न्यूमेरिक वैल्यू लिखी हुई है, केवल न्यूमेरिक वैल्यू। एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे देखिए सिक्स सेल ये ऐसे बता रहा है कि जिनमें न्यूमेरिक वैल्यू है। काउंट करें, दो ये हो गए, दो ये हो गए, चार, पांच और छह। खाली सेल हो या, अ, नंबर के अलावा कुछ और लिखा हो उनको ये छोड़ देगा। केवल रेंज के अंदर ऐसे सेल काउंट करेगा जिन-, जिनमें न्यूमेरिक वैल्यू है। समझ आ गया काउंट फॉर्मूला। इसके बाद है काउंट ए फंक्शन। ये क्या करेगा, इसमें जो भी रेंज आप सिलेक्ट करोगे ना उस रेंज में नॉन एम्प्टी सेल्स कितने हैं ये काउंट करेगा। तो मैंने यहाँ पे लगाया काउंट ए और इसमें मैंने ये रेंज दे दी। अब ये क्या करेगा, इस रेंज में कितने ऐसे सेल्स हैं जिनमें कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, कुछ भी लिखा हो, नॉन एम्प्टी सेल्स कितने हैं ये काउंट करके हमें देगा। अभी मैंने एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे एट आ गया। इसका मतलब इस रेंज में आठ सेल ऐसे हैं जिनमें कुछ ना कुछ लिखा हुआ है। आप देखिए तीन ये रे, पाँच, छः, सात और एक ये आठ, दो सेल यहाँ पे खाली हैं, ठीक है। काउंट ए फॉर्मूला क्या करता है, जो भी रेंज आप दोगे उसमें ऐसे सेल काउंट करेगा जिनमें कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, बस एम्प्टी नहीं है। समझ आ गया। इसके बाद यहाँ पे एक और फॉर्मूला है काउंट ब्लैंक। यहाँ पे अगर लाते हो आप काउंट ब्लैंक, ये क्या करेगा, नेम से ही पता चल रहा है, रेंज आप जो सिलेक्ट करोगे इसमें उसमें ये काउंट करेगा कि कितने सेल खाली हैं। तो यहाँ पे दो सेल खाली हैं तो यहाँ पे टू आ गया। आपने कोई भी फॉर्मूला लगाया, चाहे कोई सम का फॉर्मूला था, यहाँ पे देखिए सम का फॉर्मूला लगा हुआ है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे नंबर चेंज करूंगा, मान लीजिए मैंने यहाँ पे ट्रिपल थ्री डाल दिया, तो देखिए क्या होगा, कहीं भी क्लिक करते ही यहाँ पे फॉर्मूला चेंज हो गया, है ना। तो फॉर्मूलेज ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएंगे। इस फॉर्मूला में मैंने ये तीन सेल दिए हैं, अगर इनकी वैल्यू मैं चेंज करूंगा तो फॉर्मूला अपने आप चेंज हो जाएगा। इसको मैंने जीरो कर दिया तो यहाँ पे फिर से जीरो हो जाएगा, मतलब ये जीरो इस, इस सेल की वैल्यू जीरो ऐड हो गई है। समझ आ गया ना। यहाँ पे देखिए मिनिमम में भी जीरो आ गया है। तो मतलब कहने का ये है कि अगर आप सेल की वैल्यू को चेंज करोगे तो फॉर्मूला तुरंत अपडेट हो जाएगा।
ये जो ऑटोमेटिक कैलकुलेशन है इसको आप ऑन और ऑफ कर सकते हो। इसके लिए आपको कहाँ जाना होगा, इसके लिए आपको फॉर्मूला टैब में जाना होगा और यहाँ लास्ट में ना कैलकुलेशन ऑप्शंस हैं, यहाँ से ऑटोमेटिक पे टिक लगा हुआ है, इसका मतलब सारी कैलकुलेशंस ऑटोमेटिक होंगी। जैसे आप सीट में कोई छेड़छाड़ करोगे तो फॉर्मूलेज ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएंगे। अगर यहाँ से मैनुअल पे क्लिक कर देते हो, मैनुअल मैंने कर दिया, ठीक है। अब क्या होगा, आप यहाँ पे देखिए मैंने जीरो की जगह वन टाइप कर दिया, तो यहाँ पे ना तो ये फॉर्मूला अपडेट हुआ ना यहाँ मिनिमम में वन आया। अब जीरो तो यहाँ पे है ही नहीं, है ना, ये भी अपडेट नहीं हुआ। तो इस केस में आपको करना क्या होगा, अगर आपके साथ ऐसा होता है कि फॉर्मूलेज ऑटोमेटिक अपडेट नहीं हो रहे हैं तो आपको जाना होगा फॉर्मूला टैब पे और यहाँ कैलकुलेशन ऑप्शंस पे जाके इसको ऑटोमेटिक कर दीजिए, ठीक है ना। इसके बाद हम यहाँ पे, अ, काउंट ए, अ, काउंट ब्लैंक हमने सीख लिया। अगर मैं यहाँ से किसी भी सेल की वैल्यू को डिलीट करूँगा तो काउंट ब्लैंक की जो, अ, वैल्यू थी, जो रिजल्ट था वो तीन हो गया और बाकी यहाँ पे काउंट और काउंट ए भी अपडेट हो गई ऑटोमेटिक, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आप देखिए मेरे पास ये कुछ नेम इस तरह से लिखे हुए हैं। ट्रिम फॉर्मूला से हम यहाँ से एक्स्ट्रा स्पेस हटा सकते हैं, ट्रिम फॉर्मूला, ठीक है। अब यहाँ ट्रिम फॉर्मूला क्या करेगा, इसी जगह से तो हम मतलब इसी कॉलम में इसी जगह पे हम स्पेस नहीं हटा सकते, इसके लिए हमें एक हेल्पर कॉलम की ज़रूरत पड़ेगी। तो या तो आप यहाँ पे कर लीजिए या फिर आप यहाँ पे एक, अ, कॉलम और ऐड कर लीजिए, यहाँ से कॉपी करके नेम यहाँ पे डाल दीजिए और यहाँ पे लगाइए formula equal trim bracket open और इसमें आपको बस ये टेक्स्ट कर देना है सिलेक्ट, ब्रैकेट बंद करके जैसे ही एंटर प्रेस करोगे ना तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा स्पेस है, आगे हो बीच में हो पीछे हो, तो वो सारा ही हटा देगा। अभी यहाँ पे देखिए रीना से पहले काफ़ी स्पेस है, यहाँ पे स्पेस है, यहाँ पे बीच में स्पेस है, यहाँ पे आगे स्पेस है। तो इस तरह से हमारे पास ये जो है डाटा क्लियर नहीं है, इस डाटा को क्लीन करने के लिए हम ट्रिम फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। तो इसको पकड़ के नीचे ड्रैग कर लीजिए, ये देखिए हमारा काम यहाँ पे हो गया है, यहाँ पे सारे नेम बिना स्पेस के आ गए हैं, समझ आ गया। इसके बाद यहाँ पे एक और फॉर्मूला है लेंथ का। अगर मुझे ये पता लगाना है कि इस सेल में कितने कैरेक्टर्स लिखे हैं तो फॉर्मूला क्या होगा, simple equal len bracket open. अब इसमें आप जो भी सेल सिलेक्ट करोगे और एंटर प्रेस करोगे तो ये क्या करेगा, उस सेल में कितने कैरेक्टर्स हैं वो काउंट करके दे देगा, ठीक है। यहाँ पे टेन है, इसको पकड़ के नीचे खींचेंगे तो यहाँ पे देखिए फाइव है। यहाँ पे रीना जो नेम लिखा है इसमें कितने लेटर्स हैं, R double E N A five, तो यहाँ पे फाइव आ गया। एक चीज और आपकी इंफॉर्मेशन के लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक सेल में ना कितने मैक्सिमम कैरेक्टर्स हम टाइप कर सकते हैं, टू फिफ्टी फाइव।
एक सेल के अंदर 255 तक करेक्टर्स हम टाइप कर सकते हैं। ये नहीं है कि एक ही सेल में पूरी कहानी लिख देंगे, हजारों लेटर्स टाइप कर देंगे, नहीं हो सकता। सेल की भी लिमिट है, 255 तक ही करेक्टर्स हम सेल में टाइप कर सकते हैं। तो ये कुछ बेसिक फंक्शंस थे जो मैंने आपको बताए। उम्मीद करता हूँ अगर आप excel बिगिनर्स हो, आपको ये नहीं आते थे तो अब आपको ये आ गए होंगे, अच्छे से आप इनका यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूं अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।